नमस्कार, News 22 Scope देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अमित झा। राजभवन के समक्ष तमाम जो लोग हैं dharna pradarshan में बैठे हैं, उनसे मिलने के लिए कांग्रेस के नेता आदित्य विक्रम जायसवाल पहुंचे हैं। हम उनसे बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। लगातार लोग धरना पे बैठ रहे हैं, चाहे वो ITI instructor के लोग हों या फिर कंप्यूटर शिक्षक के लोग हैं या फिर अनुसूचित क्या कहेंगे?
देखिए, अभी मैं अनुसचिवीय कर्मचारी संघ, फिर कंप्यूटर ऑपरेटर्स वाले लोग का, या यहाँ पे परिशिक्षणार्थी संघ के जितने भी लोग से मिला हूँ, तो रिज़ल्ट जारी तो होना ही चाहिए। अगर लेट रिज़ल्ट जारी होगा तो युवा अपना करियर कैसे बनाएगा? तो विभागीय सचिव जी को भी मैं पत्र लिख के अवगत कराऊंगा। अनुसचिवीय कर्मचारी संघ का जो मांग है, जो 9 सूत्री मांग है, वो जायज़ मांगे हैं जो पिछले 10 वर्षों से इन लोग लगे हुए हैं। आज पूरा झारखंड जो है, झारखंड का कामकाज पूरा ठप है, लोगों को परेशानी हो रही है। तो मैं माननीय मुख्यमंत्री जी के समक्ष में भी चिट्ठी के द्वारा पत्र लिख के उनको अवगत कराऊंगा और कांग्रेस की जो पटल है पे भी बात रखूंगा माननीय प्रभारी, माननीय अध्यक्ष जो राजेश ठाकुर जी के समक्ष में, कि इन लोगों की जो मांगे हैं, जो जायज़ मांगे हैं, इनको पूर्ण रूप से पूरा किया जाए। चाहे वो MSCP का बेनिफिट्स पे इन लोग बात कर रहे हैं, 10 साल का प्रमोशन को 8 साल करने की मांग कर रहे हैं, रिटायरमेंट एज को बढ़ाने की बात कर रहे हैं और पे ग्रेड की अनाउंसमेंट की भी बात कर रहे हैं। तो ये सब जायज़ मांगे हैं। और जो रिज़ल्ट यहाँ तक, यहाँ जो मैं बैठा हूँ और रिज़ल्ट तो जारी होनी चाहिए, पिछले नवंबर से रिज़ल्ट जारी नहीं हुआ है। तो विभागीय सचिव जी से मैं बात करूँगा और रिज़ल्ट जारी जल्द से जल्द हो, ताकि नौजवान जो है झारखंड के नाम आगे बढ़ाए। इसी प्रयास पे सब लोग प्रयासरत हैं।
सर, सरकार आपकी है और ऐसे में जो ITI instructor की बात करें तो पिछले 9 महीना हो गया, अभी तक आंसर की नहीं मिल रहा लोगों को, रिजल्ट की बात भी नहीं आई, तो ऐसे में कैसे गए?
देखिए, कहीं ना कहीं कामकाज में त्रुटि तो है, तभी डिले होता है, तभी धरना होता है। लेकिन आज जितने भी मांग है उनको सुनने आया हूं और सरकार के समक्ष बात रखूंगा और प्रयास करूंगा कि आगे ये सब चीज़ ना हो। इसके लिए सरकार भी संवेदनशील है और हम सब प्रतिबद्ध हैं।
कंप्यूटर शिक्षक भी यहाँ बैठे हैं, उनका भी कहना है कि लगभग पिछले 5 साल से लोग काम कर रहे हैं, 8,000 की सैलरी पे काम कर रहे हैं।
देखिए, झारखंड सरकार जो बना था, आपको याद होगा, युवा रोजगार की बात हम लोगों ने की थी। पूर्व में जो भी त्रुटि पॉलिसी में रहा है, तो एक पॉलिसी बने यहाँ पे, जो लोग 5 साल 7 साल से काम कर रहे हैं उनके लिए एक पॉलिसी बना। अभी तो ठेकेदार के स्वीट will pay है, ठेकेदार कभी भी हटा सकता है। तो एक झारखंड सरकार पॉलिसी बनाए, जो लोग 5 साल से उनको कहीं ना कहीं सरकारी तंत्र में एडजस्टमेंट हो, यही हम लोग मांग करेंगे।
तो ये कांग्रेस नेता आदित्य विक्रम जायसवाल थे। इनका साफ तौर पे कहना है कि कहीं ना कहीं एग्ज़ाम हुआ और एग्ज़ाम के बाद रिजल्ट में देरी हो रही है, तो कहीं ना कहीं सरकार की ये त्रुटि है। अब देखना दिलचस्प होगा कि ये तमाम लोगों से मिलने पहुंचे हैं धरना स्थल पे, सबका जो सबसे कागज इन्होंने मांग पत्र जो है वो लिया है। अब इन्होंने कहा है कि हम कोशिश करेंगे कि सभी विभाग के जो सचिव है उनको पत्र लिख के इनकी जो परेशानियां हैं उसे अवगत कराएंगे। अब देखना दिलचस्प होगा कि इनका जो पहल है वो कितना काम आता है। फिलहाल मुझे और हमारे सहयोगी छोटू की दीजिए इजाज़त। देखते रहिए News 22Scope। धन्यवाद।
एमिटी यूनिवर्सिटी का पटना और रांची कैंपस पिछले कई सालों से लगातार शिक्षा के क्षेत्र में अनमैच्ड एक्सीलेंस प्रदान कर रही है। यूनिवर्सिटी रिसर्च और इनोवेशन और के कल्चर को बढ़ावा देती है और यही कारण है कि यहाँ के शिक्षकों और छात्रों ने मिलकर अब तक 1000 से ज्यादा रिसर्च पेपर और 100 से ज्यादा पेटेंट फाइल किए हैं। 26 से अधिक पेटेंट पब्लिश्ड हुए हैं और 3 पेटेंट ग्रांट भी हो चुके हैं। और यही नहीं, यहाँ के फैकल्टीज और स्टूडेंट्स 100 से अधिक किताबें पब्लिश भी कर चुके हैं। यूनिवर्सिटी के दोनों ही कैंपस में स्टूडेंट्स को कॉर्पोरेट प्लेसमेंट प्रोसेस को क्रैक करने के लिए ट्रेनिंग दी जाती है और इसलिए एमिटी यूनिवर्सिटी अपनी स्थापना से ही देश विदेश के कई जानी मानी मल्टीनेशनल कंपनीज जैसे अमेजॉन, एक्सेंचर, जेपी मॉर्गन और JPT, TCS, Wipro, ITC, Federal Bank, Hindustan Unilever जैसे 180 रेप्यूटेड कंपनीज के लिए रिक्रूटमेंट की प्रेफर्ड चॉइस बन गया है। यही वजह है कि आयुष कुमार को जेपीटी कंपनी लिमिटेड में 24 लाख, जान निशार अख्तर को अमेजॉन से 30 लाख और देव नरूला को ह्यूमन होल्डिंग कंपनी लिमिटेड से 44,50,000 का पैकेज मिला है। वहीं सुमन गुप्ता को पालो ऑल्टो में मिले 47 लाख के हाईएस्ट पैकेजेस से यूनिवर्सिटी ने बिहार और झारखंड में एक नया रिकॉर्ड कायम किया है।